नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज अड़तीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में ये अपना कार्य कर रहे हैं, आगे के जीवन के बारे में जानना चाहते हैं, हथेली पर क्या अच्छी खराब अवस्था बनी है, इन सारे महत्वपूर्ण विषय पर जानना है, और जिंदगी कैसी कटेगी, अच्छी कटेगी बुरी कटेगी, इस विषय पर भी इनको जानना है। तो आप बिल्कुल चिंता ना करें, आपके क्वेश्चंस को हमने गहराई पूर्वक सुन लिया, बताने का कोशिश करूंगा। जो भी आपके हाथ पर पॉजिटिविटी रहेगी, जो भी आपके हाथ पर नेगेटिविटी रहेगी, हर विषय पर बारीकी पूर्वक अध्ययन करेंगे। तो अगर मैं पॉजिटिव चीज़ की बात कर लूं तो बेहद शानदार हथेली है। हथेली इसलिए शानदार है क्योंकि जो इनकी मुख्य रेखाएं हैं इसमें कोई डिस्ट्रैक्शंस नहीं है, इसमें कोई भी परेशानियां नहीं है। अब देखिए जीवन रेखा कितनी साफ दिख रही है, कितनी साफ दिख रही है बिना किसी राहु रेखा के साथ। ऐसा कहावत है, ऐसा कहा जाता है कि अगर आपकी जीवन रेखा में कोई रुकावटें ना हो, कोई परेशानियां ना हो, तो आपकी जिंदगी बड़ी स्मूथ बीतती है, चाहे आपको भाग्य रेखा का साथ मिले अथवा ना मिले। इसका अर्थ है कि अगर आपको भाग्य रेखा का साथ मिलेगा तो और अच्छी जिंदगी रहेगी और पैसे की बरसात होगी। अगर नहीं भी मिलेगा तो कोई दिक्कत नहीं है, जिंदगी ऐसे ही स्मूथ बीतेगी, स्वास्थ्य की दिक्कत नहीं होगी, ज़्यादा उतार चढ़ाव नहीं रहेंगे, इच्छाओं की पूर्ति होगी, भले थोड़े देर से हो लेकिन होगी जरूर। उसके बाद माइंड रेखा बहुत ज़बरदस्त है, दिमाग के बहुत तेज़ है। एक और माइंड रेखा का ब्रांच, मतलब दो दो माइंड रेखा। अगर किसी व्यक्ति के हाथ पर एक से अधिक माइंड रेखा हो जाए तो जातक बहुत तेज़ दिमाग के होते हैं, इनका दिमाग बहुत तेज़ी से कार्य करता है, इनका दिमाग बहुत तेज़ चलता है। ऐसे व्यक्ति तेज़ व्यक्ति, समझदार व्यक्ति के श्रेणी में आते हैं। तो ये समझदार व्यक्ति की श्रेणी में आ रहे हैं क्योंकि दो माइंड रेखा आपके दिमाग के पावर को और इन्हेंस करती है और ऐसे व्यक्ति चीज़ों को और गहराई पूर्वक सोच सकते हैं और इस कदर सोच पाते हैं कि एक आम व्यक्ति इस प्रकार से चीज़ों को नहीं सोच पाता। तो सफलता के मायने इनके जीवन में चेंज हो जाते हैं। फिर वही बात है कि अगर आपका दिमाग तेज़ है, आपकी जीवन रेखा अच्छी है, आप अगर स्वस्थ जीवन व्यतीत करते हैं, दिमाग आपका तेज है, तो आप ज़्यादा सफल हो पाएंगे अपने हिसाब से। मतलब अगर आपकी भाग्य रेखा के साथ, आपका भाग्य रेखा का साथ नहीं है फिर भी कोई दिक्कत नहीं, सफलता मिलेगी आपको, लेकिन मध्यम स्तरीय। हृदय रेखा काफी अच्छी, मतलब मुख्य रेखा, इनकी मुख्य रेखाओं से ना मैं ज्यादा खुश हूं। तो ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में खुद खूब तरक्की को प्राप्त करते हैं अपने क्षमता के अकॉर्डिंग। अब ये बात मैं बार बार इसलिए भी कह रहा हूं क्योंकि इनकी भाग्य रेखा मुझे कोई बहुत सार्थक इनके मध्यम आयु तक नहीं दिखी है। मतलब ऐसे व्यक्ति के जीवन में परिवर्तन मध्यम आयु लगभग वही अड़तीस वर्ष की आयु के बाद से ही होता है, क्योंकि अड़तीस वर्ष की आयु तक मुझे कोई खास भाग्य रेखा का साथ भी इनके तली बताई नहीं, मैं आपको बताऊंगा आगे। इसके बाद और पॉजिटिविटी क्या है, तो इनकी शुक्र काफी प्रबलतम स्थिति में है, दोनों मंगल बढ़िया है, लगभग लगभग प्लैनेट्स ठीक है, लेकिन गद्देदार हथेली बिल्कुल भी नहीं है। तो इनको जो भी प्रकार की सफलता को प्राप्त करना है, इनके लिए इनको शारीरिक श्रम करना पड़ेगा, मानसिक श्रम से ज्यादा इनको शारीरिक श्रम करना पड़ेगा, तभी जाके ये सफलता को प्राप्त करेंगे या कर पाएंगे।
इसके उपरांत अगर मैं चीज़ों को और बताऊँ और दिखाऊं तो और क्या क्या चीज़ें इनके हाथ पर है, तो ये तो थी पॉजिटिव वे में बात है। अब थोड़ा नेगेटिव वे में बात करूंगा क्योंकि नेगेटिविटी भी हाथ पर जरूर है। अगर मैं नेगेटिविटी आपको दिखाऊं तो शुरुआती दौर से भाग्य रेखा बिल्कुल नहीं दिख रही है। तो किसी व्यक्ति के अगर हाथ पर शुरुआती दौर से आपको भाग्य रेखा ना दिखे तो ये समस्याजनक बात होती है। मतलब जातक अपने प्रारंभिक समय से ही काफ़ी स्ट्रगल किए होते हैं, काफ़ी परेशानियों को झेले होते हैं, तो शुरुआती दौर से बिल्कुल भी भाग्य रेखा नहीं है। इसके उपरांत अगर मैं दिखाऊं तो भाग्य रेखा इनकी लगभग अड़तीस से उनचालीस वर्ष की आयु तक नहीं है। आगे भाग्य रेखा अड़तीसवें वर्ष के बाद बहुत अच्छी साथ है, तो अड़तीस वर्ष के बाद परिवर्तन आएगा, फिर जीवन के लास्ट तक साथ जरूर है। लेकिन अड़तीसवें वर्ष की आयु तक भाग्य रेखा का बिल्कुल भी साथ नहीं था, बिल्कुल भी समस्या थी, क्योंकि अड़तीसवें वर्ष तक आपकी भाग्य रेखा नहीं थी आपके हाथ पर। तो यहाँ पर अड़तीस वर्ष के बाद एक खुशखबरी है आपके लिए, एक पॉजिटिविटी है कि जो तरक्की आपने अपनी ज़िंदगी पर अभी तक प्राप्त नहीं करी है भाग्य रेखा के अभाव में, वो तरक्की अपने जीवन में आप अड़तीसवें वर्ष की आयु के बाद जरूर प्राप्त करेंगे। ये मैं आपके हथेली के माध्यम से देख पा रहा हूँ। और अपने जीवन से बहुत हद तक आप संतुष्ट रहेंगे, क्योंकि जिस समय भाग्य रेखा साथ नहीं होता, भाग्य रेखा को हम धन रेखा कहते हैं, शनि प्रद रेखा कहते हैं। लाइफ में प्रॉब्लम्स बनी रहती हैं, लाइफ में समस्याएं बनी रहती हैं। जिस प्रकार की तरक्की जातक उम्मीद करते हैं, एक्सपेक्ट करते हैं, उस प्रकार की तरक्की मिलने में समस्याएं भी होती हैं। लेकिन एक आयु के बाद अगर आपकी भाग्य रेखा साथ हो जाए तो ये इंडिकेट करती है कि जातक की जिंदगी में सफलता मिलेंगे, जातक की जिंदगी में सफलता के मायने चेंज होंगे, जातक की जिंदगी में पैसा आएगा, तो आपकी जिंदगी में भी पैसा आएगा, आपकी जिंदगी में सफलता होगी। उस आयु को मैं बता रहा हूं अड़तीस वर्ष की आयु के बाद से। इसके उपरांत और क्या नेगेटिविटी है, बुद्ध रेखा का भी अभाव है, तो प्रॉपर व्यापारी वाला भी यह हाथ नहीं है। व्यापार ठीक है, थोड़ा बहुत कर सकते हैं, पैसा कमा सकते हैं, लेकिन कोई बहुत ज़्यादा पैसा आएगा नहीं। और यहाँ पर धन की दिक्कतें रहेंगी जीवन में, मतलब पैसे बहुत आएंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है कि पैसे नहीं आएंगे, यहाँ पैसे के डेफिनेशन को मैं नहीं बता रहा। लेकिन जब बुद्ध रेखा का अभाव होता है तो जिस गति से आते हैं उस गति से खर्च भी होते हो सकता है अगर आप दस रुपये कमा रहे हो तो पंद्रह रुपये खर्च भी कर रहे हो। बुद्ध रेखा आपके हाथ पर हल्की हल्की स्लाइटली बन रही है, लेकिन बहुत ज़्यादा बनी नहीं है। तो बहुत ज़्यादा ना बनने की वजह से भी एक समस्याओं को यह उत्पन्न कराती है, एक समस्याओं को दिखाती है कि जातक की ज़िंदगी में स्टेबल इनकम नहीं रहता है, कभी बहुत आ गया, बहुत कभी कम आ गया। इसके बाद सूर्य रेखा कोई बहुत सार्थक नहीं है, पैंतीस वर्ष का हल्की हल्की दिख रही है, लेकिन ये भी बहुत सार्थकता के साथ नहीं दिख रही है। तो जीवन में पैंतीस वर्ष की आयु के बाद थोड़ी सफलता दिखती है, लेकिन सूर्य रेखा बहुत ज़्यादा ना होने की वजह से जातक का कोई एक कार्य में मन नहीं लगता, या जातक कोई एक कार्य नहीं करते, अभी ये कर लिया, अभी वो कर लिया, अभी इससे पैसा कमा लिया, कभी उससे पैसा कमा लिया, मतलब इनके लाइफ में परिवर्तन आता रहता है, इनके लाइफ में परिवर्तन होते रहता है कार्यों में। तो वो कार्य के परिवर्तन के योग को ये बता रहा है। सूर्य रेखा का एक स्टेबल तरीके से ना हो पाना इस बात का परिचय कराता है कि जातक का एम डिसाइडेड नहीं है, जो काम आया कर लिया, पैसे कमा लिया, कभी भाग्य ने साथ दे दिया बहुत कमा लिया, कभी भाग्य ने साथ नहीं दिया तो थोड़ा थोड़ा पर ही रह गए। लेकिन कमाने की इच्छा हमेशा रखते हैं और कमाने के प्रति हमेशा अग्रसर और जागरूक रहते हैं। कोई एक स्थायी इनकम या आपके हथेली मुझे इंडिकेट नहीं कर रही है। इसके उपरांत देखा जाए तो बृहस्पति गड़बड़ है, तो प्रारंभिक समय से पारिवारिक समस्याएं भी रही हैं, दोस्त मित्र ने धोखा भी दिया है, लाइफ में प्रॉब्लम्स भी रही हैं, स्ट्रगल भी काफी ज्यादा किया है पच्चीस एक छब्बीस वर्ष की आयु तक।
तो यहाँ पर सभी चीज़ों को ज़्यादा आपको दिमाग पे लगाना नहीं है, दिमाग पर सोचना नहीं है। ज़िंदगी ऐसे ही आपकी कटी है, आपके लगभग तीस वर्षों की आयु तक स्ट्रगल में कटी है। बाकी इस बृहस्पति का आपको उपाय करना चाहिए ताकि आगे ज़िंदगी में जॉब स्ट्रगल आए वो बिल्कुल ना आ पाए और आप ज़िंदगी को स्मूथली बिता पाए। तो ये इनकी पॉजिटिविटी नेगेटिविटी थी। अब इनके जीवन रेखा से आगे की लाइफ को क्लियर कर देते हैं। तो ये हो गई आपकी माइंड रेखा, ये हो गई लाइफ लाइन। इंडिपेंडेंट बहुत जल्दी हो गया, बाकी ये इंडिपेंडेंसी के योग आपके लगभग उन्नीस साल तक थे। तो ऐसे व्यक्ति उन्नीस साल के आयु के बाद अपना खुद का कुछ देखने लगते हैं, करने लगते हैं। उसके बाद देखा जाए तो यहाँ पर देख लो एक लगभग आपके तेईस में तरक्की थी, फिर जीवन रेखा स्मूथ थी, एक तरक्की लगभग आपके तैंतीस चौंतीस वर्ष की आयु में थी। तो जिंदगी स्मूथ ही चली है, जब भी पैसे की आवश्यकता पड़ी है जिंदगी पर कहीं ना कहीं से आए हैं। तो बत्तीस के बाद एक लगभग पैंतीस में तरक्की थी, फिर लगभग अड़तीस में थी, फिर लगभग आपके बयालीस में थी, उसके बाद भी जीवन रेखा बहुत ही अच्छी स्मूथ है। तो जब इस प्रकार से जीवन रेखा स्मूथ हो तो बहुत ज़्यादा हाइक भी लाइफ में नहीं मिलता और बहुत ज़्यादा डाउनफॉल भी नहीं होता है। मतलब पैसे आते रहते हैं जितने ज़रूरत के हिसाब से है। कभी भाग्य रेखा ने बहुत साथ दे दिया, कभी भाग्य रेखा ने बहुत ज़्यादा मेहरबानी दिखा दी तो बहुत ज़्यादा आ जाते हैं, और कभी नहीं दिखाई तो बस मध्यम स्तरीय पैसे आते रहते हैं, ज़िंदगी चलने के लिए धन आता रहता है। तो यहाँ पर जीवन रेखा में भी कोई खास दिक्कतें नहीं है, कोई खास परेशानियां नहीं है, कोई खास समस्याजनक जीवन रेखा भी नहीं है। और जीवन रेखा जिस प्रकार से है, आयु लंबी ही होती है और निरोग जीवन व्यतीत करते हैं। तो चलो जी, ये तो हो गई इनकी पॉजिटिव बात, नेगेटिव बात, उनके क्वेश्चंस। अभी इनके तरीका आप जलन अध्ययन करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे, तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखे, सीखे, समझे। तो यहाँ पर से आ गया ये स्क्वायर स्पा प्लेयर्स ठीक है, बहुत गद्देदार नहीं है हार्ट पर हथेली में, तो यहाँ पर शारीरिक श्रम आपको जरूर करना पड़ेगा जिंदगी पर आगे बढ़ने के लिए। मानसिक श्रम से ज़्यादा ऐसे लोगों को शारीरिक श्रम करना पड़ता है। और दूसरी बात है, लोग कैपेबल भी होते हैं शारीरिक श्रम करने हेतु। इसके उपरांत यहाँ पर एक युवा आकृति जैवी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी, मिल जाएगा। डिजायर्स के बाद अच्छे लाइन से महत्वाकांक्षी तो है। सेकंड फल मानसल सम्मान की रक्षा कर पाएंगे। बढ़िया थंब है तो व्यक्तित्व बहुत शानदार होता है। इसके उपरांत देखा जाए तो समझदारी के लोग काफ़ी अच्छी समझदार है, फिंगर पर करी रेखा, दिल के बड़े अच्छे व्यक्ति हैं, दिल में कोई किंतु परंतु वाली बात नहीं है। टिंड करी अच्छी धार्मिक आस्था, टन फिंगर लंबी काफी में थी, सूर्य फिंगर हिम्मत को बता रहा है, बुद्ध फिंगर फर्स्ट बैलेंस तक है। तो कम्युनिकेशन स्किल वाइज बहुत प्रबल, वाक पटुता जो होती है बड़ी जबरदस्त होती है। इसके उपरांत देखा जाए तो बृहस्पति का दबाव, कुछ धोखे मिलने के योग भी थे, वो तो मिला। बाकी बृहस्पति गड़बड़ ही है, तो इसका उपाय आप कर ले। ये आपको पारिवारिक दिक्कत, पारिवारिक समस्याएं, कार्य क्षेत्र को ना बढ़ा पाने की समस्या, ये सब बताती है। बाकी माइंड रेखा अच्छी है, दिमाग के तेईस व्यक्ति हैं, हृदय रेखा काफ़ी अच्छी, स्ट्रांग हृदय के मालिक भी हैं, बैलेंस ठीक है, दिल दिमाग के तंदुरुस्त है। दो माइंड रेखा है, पैसा कमा ही लेंगे। अड़तीस वर्ष के बाद आपकी भाग्य रेखा बहुत अच्छी है, कुछ हल्की सरकारी क्षेत्र से धन लाभ के योग है, वो भी मिलेगा। सूर्य रेखा बहुत सार्थक ना है तो एम डिसाइड करने में दिक्कत होता है, इसलिए रोजाना सूर्य को आप जल दें। बाकी बुध पे खड़ी रेखा है, दिमाग तेज है, सन मरकरी ठीक ठाक है, बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं। दोनों मंगल बढ़िया है तो एनर्जेटिक तो है, एनर्जी तो है, पराक्रम है, नो डाउट। चंद्रमा थोड़ा सा पार्ट दिख रहा है तो थोड़ा इमेजनरी लाइफ जीते, मतलब सोचते ज़्यादा है, करते कम है, तो कर किया कम करिए, करिए ज़्यादा, सोचा कम करिए। चंद्रमा वैसे ठीक है, पैसे आएंगे। भाग्य रेखा शुरुआती दौर से ठीक नहीं थी, चौबीस वर्षों के बाद ठीक थी। बुध रेखा का अभाव था, धन संचय करने में दिक्कत होता होगा।
जीवन रेखा अच्छी, आयु दीर्घायु है। शुक्र प्रबलतम स्थिति में, शादी के बाद भाग्योदय, मनी मैनेजमेंट बढ़िया है, पैसे जिंदगी पर आते हैं, लग्जरियस लाइफ के योग है, तो मध्यम स्तरीय जिंदगी बिताते हैं, कंफर्टेबल बिताते हैं। मंगल पर यह रेखा तो कहीं ना कहीं बचाव कराती है, आयु लंबा बताती है। शुक्र मंगल बढ़िया है, जिंदगी अच्छी ही रहती है, ना की बात नहीं है। तो ये था इनका हथेली का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद है, लाइक कर दे, कमेंट कर, सब्सक्राइब कर दे और व्यक्तिगत रूप से मैं हस्त रेखा दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।